प्यारे बच्चों, हमने पहले भाग में ये देखा कि एक हिंग वाला आया, उसने सावित्री को हिंग बेचा, उसके बच्चे ना कहते हुए भी, सावित्री ने खान साप से हिंग खरी दी, और अब आगे हम दुसरे परिशेत में देखेंगे, कही मैंने बीट गए हिंग खत्म हो चुकी थी, सुबा सुबा का वक्त था, सावित्री उसी चपुत्रे के नीचे बैठी भी थी, अचानक उसे आंगन में उसके पती की जोर जोर से बोलने की आवाज आने लगी, उसने देखा कि एक हिंग वाला आया है हिंग बेचने के लिए और सावित्री का पती उसे नहीं कह रहा है, सावित्री ने जब आवाज सुने और हिंग बेचने वाला अंदर चला आया, और सावित्री उसी चपुत्रे के नीचे बैठी भी थी, जैसे ही वो सावित्री पास आया, सावित्री ने कहा, खान साब, तुम इस बार आने में हिंग पुरी खत्म हो चुकी थी हम तुम्हारा कब से इंतिजार कर रहे थे ठीक है अम्मा मैं अब तुम्हें आ गया हूँ अपने हुनक से अब मैं तुम्हें हिंग दे देता हूँ इसी बीच साविद्री ने ये कहा कि पिछली बार होजी के मोके पर गाव में कुछ फसाद हो गया था तुम्हें आने में या इस घर में हिंग बेचने के लिए आने में डर नहीं लगा नई अम्मा तुम कैसी बात करती हो हिंग बेचना तो मेरा कारोबार है भला मैं कैसे डरू ठीक है, इस बार मेरे पास पैसे नहीं है अम्मा पैसों की कौन फिक्र करता है जब अगली बार आओना तो जब मुझे पैसे दे देना तुम अभी हिंग ले लो और हिंग वाला चला गया इसी दौरान दसेरे के मौके पर आज दसेरे का दिन है दसेरे के मौके पर गाउ में चार बजे जुलूस निकलने वाला है इस जुलूस में जाने के लिए सावित्री के बच्चे सुबा से ही तयार है लेकिन सावित्री बच्चों को भेजने से या मेला देखने के लिए जाने के लिए मना कर रही थी बच्चे जीद कर रहे थे नौकर रामू ने कहा अम्मा जाने के लिए इजाज़त दे दो मैं बच्चों को साथ ले जाओंगा और आप किसी तरीके की कोई चिंता मत करो मैं बच्चों को मेला दिखा कर घर सूख रूप वापस ले आओंगा ये कहकर इस कहने पर रामू के कहने पर सावितरी ने बच्चों को रामू के साथ में जाने की इजाज़त दे दी और बच्चे मेला देखने के लिए रामू के साथ में चले गए